हेलो दोस्तों, World Cup 2023 का ब्लॉकबस्टर मैच South Africa और Afghanistan के बीच में खेला गया और इस मैच के खत्म होने के बाद Points Table में काफ़ी बड़ा बदलाव देखने को मिला है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को मैं World Cup 2023 का न्यू Points Table बताऊंगा और साथ में ये भी बताऊंगा कि कौन सी टीम World Cup 2023 के सेमीफाइनल पहुंच चुकी है और कौन सी टीम सेमीफाइनल के रेस से बाहर हो चुकी है। तो दोस्तों, यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग यह वीडियो अंत तक देखें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं South Africa और Afghanistan के मैच के बारे में। इस मुकाबले में Afghanistan की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवरों में 10 विकेट खोकर 244 रन बनाई, जिसमें अहमदुल्ला ने नाबाद संतानवे रनों की पारी खेली और South Africa टीम को 245 रनों का लक्ष्य दिया। जब रनों का पीछा करने उतरी South Africa की टीम ने तो पहले धुआंधार मचाया क्विंटन डिकाक ने। क्विंटन डिकाक ने इकतालीस रन बनाए, तो वही बाद में वरंडर डूसे ने शानदार पारी खेली, जिसकी बदौलत South Africa की टीम ने इस मुकाबले को पांच विकेट जीत लिया। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को World Cup 2023 का न्यू Points Table बताता हूं। तो इसके लिस्ट में दसवें नंबर पे नीदरलैंड की टीम है। नीदरलैंड की टीम ने अभी तक टोटल आठ मुकाबला खेली है, जिसमें से दो मुकाबला जीती है और छह मुकाबला हारी है और यह टीम World Cup से बाहर हो चुकी है। और नौवें नंबर पे बांग्लादेश की टीम है। बांग्लादेश की टीम ने अभी तक आठ मुकाबला खेली है, जिसमें से दो मैच में जीत की है और छह मुकाबला हार चुकी है और यह भी टीम World Cup से बाहर हो चुकी है। और आठवें नंबर पे श्रीलंका की टीम है। श्रीलंका का टोटल मुकाबला नौ हो चुका है, जिसमें से दो मैच जीती है और सात मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और यह भी टीम World Cup से बाहर हो चुकी है। और सातवें नंबर पे इंग्लैंड की टीम, इंग्लैंड टीम का मुकाबला आठ हो चुका है, जिसमें से छह मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और केवल दो ही मुकाबले में जीत हासिल की है और यह भी टीम World Cup 2023 से बाहर हो चुकी है। और छठवें नंबर पे Afghanistan की टीम है। Afghanistan टीम का ही मुकाबला अब टोटल नौ हो चुका है, जिसमें से पांच मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है और चार मुकाबला जीती है और यह भी टीम अब World Cup से बाहर हो चुकी है। और पांचवें नंबर पे पाकिस्तान की टीम है। पाकिस्तान की टीम अभी तक टोटल आठ मुकाबला खेली है, जिसमें से चार मुकाबला जीती है और चार मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है और यह पाकिस्तान की टीम अभी तक इस World Cup में जिंदा है, थोड़ा सा उम्मीद बचा हुआ है, लेकिन यह भी टीम बाहर ऑलमोस्ट हो ही चुकी है। और चौथे नंबर पे न्यूजीलैंड की टीम है। न्यूजीलैंड के मुकाबला टोटल नौ हो चुका है, जिसमें से पांच मुकाबला जीती है और चार मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है और यह टीम ऑलमोस्ट सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है। और तीसरे नंबर पे ऑस्ट्रेलिया की टीम है। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने आठ मुकाबला खेली है, जिसमें से छः मुकाबले में जीत पाई है और केवल दो ही मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है और यह ऑस्ट्रेलिया की टीम सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है।
और दूसरे नंबर पे साउथ अफ्रीका की टीम है, यह भी टीम सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है। साउथ अफ्रीका की टीम नौ मुकाबले खेल चुकी है, सात मुकाबले में जीत हासिल की है और केवल दो ही मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा है। और पहले नंबर पे टीम इंडिया, टीम इंडिया अभी तक एक भी मुकाबला नहीं हारी है, आठ मुकाबला खेली है और आठों में जीत फतेह की है और इसके साथ Points Table में पहले नंबर पे है और World Cup 2023 के सेमीफाइनल में पहुंचने वाली पहली टीम बनी थी। तो हाय दोस्तों, यह था World Cup 2023 का न्यू Points Table जो मैं आप लोगों को बता दिया। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि टीम इंडिया सेमीफाइनल मुकाबला जीत जाएगी? कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए चलते हैं और अगले वीडियो में इसी जियो जून के साथ मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।